Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Traders So guys, आज हम बात करेगे बंदन बैंक Ltd के बारे में So guys, बंदन बैंक Ltd में बिलकुल यहाँ पर एक बड़ा टारगेट मिल गया है और कल बिलकुल धमाका हो सकता है क्योंकि इसके पास एक स्ट्रॉंग सपूर्ट लेवल भी है और बिलकुल यहाँ पर माला माल कर देगा है स्टॉक और बंदन बैंक काफी बड़ा टारगेट भी दिया गया है बंदन बैंक में और काफी कुछ बाते होगी इस वीडियो में और बंदन बैंक में हम पहले भी कई सारे वीडियो बना चुके हैं और यहाँ पर हम daily update देते रहते हैं इसके बारे मैं और गाईस कल क्या होगा अगर आप intraday करते हो तो आपको मोका मिल सकता है बट गाईस कही न कही आज भी इसमें तेजी रह सकती थी बट यहाँ पर market में गिराउट थी bank निप्टी में भी गिराऊट हमें देखने को मली जिस वीडियो को स्टार्ट कर उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल दमाजन ट्रेडर को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गैस चैनल को सब्सक्राइब कर देना फोर शेयर के अपडेट्स के लिए शेयर की लेटिस न्यूज के लिए तो गैस करते हैं वीडियो को स्टार् दी है और एक रुपे जिरो पाच पेसे तक अस टॉक में यहाँ पर आज हमें गिरावट देखने को मिली और 0.33% के हिसाब से स्टॉक में आज एक गिरावट देखने को मिल रही है बट एक कभी भी स्टॉक में एक बड़ा स्पाइक आ सकता है गाईस और वही अगर आगे पर हमें क्या देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर कही न कही एक सपोर्ट एक रेजिस्टंस स्टॉक शो कर रहा है और यहाँ से एक बिल्कुल स्टॉक उपर की और गया था फिर स्टॉक में एक कंसिस्टेंस से यहाँ पर गिरावट हमें देखने को मिली थी बट यहाँ पर stock ने एक support लिया. फिर उपर गया. और यहाँ पर resistance ले के stock फिर से नीचा आया. और फिर यहाँ पर एक support लिया. फिर यहाँ से एक sideways momentum हमें देखने को मिल रहा है. और यहाँ पर फिर से stock ने एक support ले लिया है. So guys, यहाँ पर हम wait कर रहे है एक breakout का तो यहाँ पर यह already support ले चुगा है और यहाँ पर consolidate कर रहा है तो यहाँ से एक momentum आ सकता है इस level पर और यहाँ पर अगर breakout मिलता है तो एक बड़ा spike हमें देखने को मिल सकता है guys तो कल बिलकुल यहाँ पर धमाका हो सकता है और बड़े momentum यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है तो देखना होगा आगे stock में क्या होता है और वही अगर as a long term के हिसाब से भी अगर देखो तो one month time frame पर already हमें breakout यहाँ पर मिल चुका है आप देख सकते हों और यहाँ पर अगर परफेक्ट breakout अगर मिल जाता है तो 703 रुपे के असपास को हम target रहे हैं as a long term के हिसाब से और यहाँ पर अगर देखा जाए तो breakout के बाद एक consolidate करने यहाँ पर sustain करने के लिए आ सकता है तो वही चीज में आपको show करके बता देता हूं कि एक breakout के बाद यहाँ पर retest करके stock ऊपर के और जाने के लिए ready है तो काफी कुछ चीज़े है गाइस stock में जो आपको देखनी चाहिए थी जो मैंने आपको बताई है और वही अगर देखा जाए तो 5 दिन के time frame पर stock में क्या नजर आ रहा है वही अगर देखा जाए तो stock एक महीने में 26 रुपे 70 पेसे तक एक बड़त हमें देखने को मिल जाएगी 9.04% के हिसाब से stock बिलकुल उपर की जाता हूँ नजर आ जाएगा और गाइस वही अगर देखे 6 महीने में क्या stock में नजर आ रहा है तो 31 रुपे 70 पेसे तक की एक rally हमें stock में देखने को मिल रही है और 10.88% के हिसाब से stock उपर की जाता हूँ नजर आ रहा है गया तो यहाँ पर एक consistent तरीके से stock में तीजी देखने को मिल रही है बट यहाँ पर 5 दिन और आज की दिन यहाँ पर गिरावट है बट कही न गहीं एक बड़त आ सकती है एक बड़ा spike देखने को में मिल सकता है तो market cap क्या है stock का 51.93 करोड का इसका market cap है और market cap के इसाब से एक चीज क्लियर हो जाती है कि यह stock mid cap stock की category में आता है dividend की अगर बात कर ले 0.31% का stock dividend भी हापर देता है वही अगर बात करें open कहा हुआ था stock तो open हुआ था 326 रुपे के price पे और वही अगर देखें 237 रुपे 50 पेसे का यहाँ पर stock ने आज high भी लगा और 320 रुपे 80 पेसे का low भी लगाया है यहाँ पर अगर 52X के high को अगर देख लो guys इडल्वीज ने एक firm है इडल्वीज करके तो उन्हों ने एक target यहाँ पर दिया है बंदन बैंक के लिए 348 रुपे का target यहाँ पर उनकी और से दिया जा रहा है बंदन बैंक में तो एक बड़ी बात है और बलकुल यहाँ पर जा सकता है हमारा target तो काफी बड़ा है बट यहाँ पर इडल्वीज ने भी दिया है तो confirmation हो जाता है कि stock बड़ेगा बड़ेगा और resistance की बात करें 340 का resistance है third वाला और second वाला है 335 रुपे संध्यानवे पेसे का third वाला है 329 रुपे 47 पेसे का support levels में 308 रुपे 08 पेसे का first support level है second support level 314 रुपे 57 पेसे का है और third है यहाँ पर सौरी वाला है 318 रुपे 90 पेसे का सो गाइस यहाँ पर resistance और support level तो हमने देख लिए है price performance कभी यहाँ पर गिरा भी है और यहाँ बड़ा भी है one week का यहाँ पर 0.16% यहाँ पर प्लस में है one month का 6.89% प्लस में है three months का 3.45% प्लस में है और year and half का 27.40% यहाँ पर प्लस में दिखाए देगा one year का minus में है 7.55% और three years का यहाँ पर minus में दिखेंगा 31.93% के आसपास तो यहाँ पर guys price performance हमने देख लिए है shareholding pattern की अगर यहाँ पर trade values और combination deliveries की अगर बात कर लू तो 47 लाग के असपास का trade value आपको देखने को मिलेगा और yesterday की बात करू 73 लाग का trade value और 19 लाग का है combination delivery और one week के अबरेज की अगर बात कर ले 70 लाग का trade value और 21 लाग का combination delivery देखने को मिल जाएगा वहीं अगर बात करें वन month के time frame पर तो 97 लाग का trade value 28 लाग का है combination delivery यहाँ पर community sentiments के आकड़े विलकुल यहाँ पर 100% buying के है और revenues की बात कर ले revenues अच्छे का से बड़े हैं अच्छा कासा improvement है revenue में 2021 की बात कर लो तो 12,524 करोड का revenue है 2020 में 10,885 करोड का revenue है 2019 में 6,643 करोड 2017 18 में भी अच्छा revenue gain किया है और net profit यहाँ पर 2017 से 20 तक अच्छा बड़ा बड़ 2021 में डाउन गया है 2205 करोड और वहीं अगर देखे शेर holding pattern 39.99% की holding promoters की है FIS की holding 34.6% की है DIS की है 1.93% की holding public holding है 23.47% और others की बात की जाए 0.01% की holding उनकी देखने को मिल जाएगे तो गाइस और और बंदन बैंक होए एक अच्छा last अच्छा